Sehgal, Vedic and KP astrologer, आप लोगों के सामने प्रश्न कुंडली से संबंधित जिज्ञासाओं का समाधान करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। प्रश्न कुंडली की इस सीरीज में मैं कोशिश करूंगा कि प्रश्न कुंडली से संबंधित जितने प्रश्न आप लोगों के दिमाग में उभरते हैं उन सभी प्रश्नों का मैं जवाब दे सकूं। आप लोग line by line in videos को फॉलो करेंगे और जो मैं यहाँ लिख के दूंगा उसको नोट डाउन अगर कर सकेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, और समझ में ना आए तो दोबारा देखकर इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो का पहला मुद्दा ही यही है, प्रश्न कुंडली विचार Vedic astrology के अनुसार। ज्योतिष के कुंडली देखने के तीन विभाग होते हैं। एक जन्म कुंडली, दूसरा वर्षफल कुंडली। वर्षफल कुंडली भी एक्चुअली ताजिक ज्योतिष के अनुसार बनती है। ऐसा कहा जाता है कि ताजिक ज्योतिष जो है, यानी वर्ष कुंडली जो बनती है या जो वर्षफल बनता है, ये भारतीय ज्योतिष का अंग नहीं है। मैंने ऐसा ही पढ़ा है, और किसी ज्ञानी ने कुछ और पढ़ा हो तो वो अलग बात है। अब मैं जो कह रहा हूं वही अंतिम सत्य है, ऐसी कोई बात मैं यहाँ दावा नहीं करता। तीसरा महत्वपूर्ण विभाग है प्रश्न कुंडली का। इनमें आप समझ सकते हैं कि प्रश्न कुंडली का महत्व बहुत ऊपर रहता है। कारण इसका यह है कि जन्म के समय कुंडली में जन्म समय को लेकर कई बार संशय देखा जाता है जातकों में, तो वो संशय अगर होता है और जन्म कुंडली की दशा अंतर्दशाओं के अनुसार अगर हम किसी नतीजे तक पहुंचने में कामयाब नहीं हो पाते तो फिर प्रश्न कुंडली का सहारा लिया जा सकता है या लिया जाता है। और बहुत से ऐसे त्वरित प्रश्न होते हैं जिनका उत्तर हमें हाँ या ना में चाहिए होता है, तो उन प्रश्नों के उत्तर के लिए प्रश्न कुंडली या कृष्णमूर्ति पद्धति के अनुसार जिसे होरारी कुंडली कहा जाता है, ये दोनों चीजें एक ही है। तो यहाँ मैं प्रश्न कुंडली ही कहूंगा, क्योंकि KP की प्रश्न कुंडली की जब बात करूंगा तो मैं होरारी शब्द का इस्तेमाल ज्यादा करूंगा आप लोगों के सुनने वालों की सुविधा के लिए। यहाँ सीधी सी बात यह है कि जन्म समय पे जब एक बालक का या एक इंसान का जन्म होता है तो उसकी उस वक्त की कुंडली बनाई जाती है और उसी के अनुसार उसके जीवन का फलादेश हम करते हैं। ठीक उसी तरह प्रश्न कुंडली बनाई जाती है। यानी यहाँ रूल ये है कि एक प्रश्नकर्ता के मन में जिस वक्त प्रश्न का जन्म हुआ उसी को जन्म समय मान लिया जाता है और उसके अकॉर्डिंग जातक के प्रश्नों का उत्तर दिया जाता है। प्रश्न कुंडली का एक रूल और है जो आपको जानना जरूरी है कि अगर किसी जातक की उम्र 60 या 70 साल के आसपास की है तो उसकी जन्म कुंडली अगर नहीं भी है तो प्रश्न कुंडली को ही जन्म कुंडली मानकर उस जातक के बारे में फलादेश किया जा सकता है। प्रश्न कुंडली के नियम के अनुसार जिस वक्त जातक किसी ज्योतिष से या किसी दैवज्ञ से प्रश्न करता है तो इन दो बातों की भी बहुत जरूरत होती है। पहली शर्त यह है कि शुद्ध सात्विक विचार होना चाहिए। दूसरा, जिज्ञासा वास्तविक होनी चाहिए। यहाँ शुद्ध सात्विक विचार से कहने का मतलब यह है कि जातक मेरा शत्रु कब मरेगा या किसी फलाने ढिमकाने का कब नुकसान होगा, इस तरह के प्रश्न जातक न तो ज्योतिष से पूछे और न ही ज्योतिष ऐसे किसी प्रश्न पूछने वाले जातक का उत्तर दे, यानी उस जातक के प्रश्न का उत्तर भी न दे। दूसरी शर्त यह है प्रश्न कुंडली की सटीकता के लिए, फलादेश की सटीकता के लिए कि जिज्ञासा आपकी वास्तविक होनी चाहिए, यानी आपकी समस्या वास्तविक होनी चाहिए। इसे आप यूं समझ सकते हैं कि क्रोसिन खाने से जातक का बुखार उतर जाता है, लेकिन अगर जातक को बुखार ही नहीं होगा तो क्रोसिन किसी काम नहीं आएगी। तो जिज्ञासा वास्तविक होनी चाहिए। आजमाने के लिए किया गया प्रश्न ज्योतिष से उसका उत्तर सही नहीं आता है। तीसरी बात एक और भी है कि जो ज्योतिष जितना ज्यादा सदाचारी होता है, जो ज्योतिष जितना ज्यादा धार्मिक प्रवृत्ति का होता है, जो ज्योतिष जितना ज्यादा सात्विक विचारों वाला खुद भी होता है, उसके फलादेश की सटीकता भी उतनी ज्यादा होती है। आप यहाँ ये प्रश्न नहीं कर सकते कि ज्योतिष का तो एक रूल है और उस रूल के अंतर्गत सात्विक विचार वाला या तामसिक विचार वाला कोई भी फलादेश करे उत्तर तो वही आएगा। जी नहीं, ऐसी बात नहीं होती। इंट्यूशन भी एक चीज होती है जिसे छठी इंद्रिय कहते हैं, और तामसिक विचार वाला उस बिंदु को शायद सही तरीके से पकड़ ही नहीं पाएगा जिस बिंदु को पकड़ लेने से जवाब निकल जाता है। महत्वपूर्ण बिंदु एक और है कि अगर प्रश्नकर्ता या जातक ज्योतिष के पास साफ मन से अगर नहीं आया है तो एक ज्योतिष या ज्योतिषाचार्य कैसे समझे कि वो साफ मन से प्रश्न नहीं कर रहा। तो प्रश्न करते वक्त जब एक जातक आपके पास आ रहा है और वो आपसे किसी भी चीज से संबंधी प्रश्न कर रहा है, जैसे कि कुछ लोग आके झूठ बोल सकते हैं कि मेरा फलाना नुकसान हो गया है, देखिए तो जरा वो मुझे रिकवर करेगा कि नहीं करेगा, मेरी कोई चीज गुम हो गई है, कुछ भी झूठ अगर बोलता है तो उस वक्त की प्रश्न कुंडली में शनि तीसरे भाव में या लग्न में या केंद्र में मंगल और बुध की लग्न और चंद्रमा दोनों पर दृष्टि हो तो प्रश्न करने वाला साफ दिल से प्रश्न नहीं कर रहा है। तीसरे भाव में खास करके अगर शनि है तो एक रूल ये पक्का जान लीजिए कि जैसे कोई न्यूज अगर आपको दे रहा है, मतलब आप समझिए कि किसी ने आपको आके कोई खबर की कि फलानी जगह झगड़ा हो गया है या फलानी जगह कोई एक्सीडेंट हो गया है, ऐसा सुनने में आया है, क्योंकि जो आपको बता रहा है उसने भी अपनी आंखों से देखा नहीं है। आप प्रश्न कुंडली खोलिए, अगर उस वक्त तीसरे भाव में शनिदेव बैठे होंगे तो इसका मतलब जो र्यूमर आप सुन रहे हैं वो झूठ है, वो बात घटित नहीं हुई है। तीसरे भाव में उस वक्त बृहस्पति बैठा हुआ होगा तो वो खबर सच्ची है। ये रूल याद रखिए। मंगल और बुध की लग्न और चंद्रमा दोनों पर दृष्टि हो तो भी प्रश्न करने वाला साफ दिल से प्रश्न नहीं करता। इस चीज को मैं अच्छे से समझ लीजिए, दोबारा बोल रहा हूं इसलिए। मंगल और बुध की लग्न और चंद्रमा, यानी हो सकता है लग्न और चंद्रमा, लग्नेश और चंद्रमा एक ही हो, यानी लग्न में ही चंद्रमा बैठा हुआ हो, ठीक है ना। तो ये प्रश्न पूछने वाले पर आप संशय व्यक्त कर सकते हैं, यानी वो साफ दिल से प्रश्न नहीं कर रहा है, कुटिल भाव से प्रश्न कर रहा है आपसे।
गुरु की दृष्टि हो, चंद्रमा की दृष्टि हो, बुध की अकेले की भी दृष्टि अगर हो लगन पे, तो जातक साफ दिल से प्रश्न करने वाला होता है। ये रूल है। ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है जो इस वक्त आपके सामने स्क्रीन पे नजर आ रहा है। इसको अपने दिमाग में स्थापित कर लीजिए। जैसे समझिए इस चीज को, प्रश्न जिस समय किया गया कुंडली उस वक्त की बनानी चाहिए, मगर ग्रह स्थापना आप जिस वक्त कुंडली का विचार कर रहे हैं उस वक्त की होनी चाहिए। अब इसको जरा ध्यान से समझिए। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने आपसे प्रश्न किया और आप उस वक्त उस व्यक्ति का प्रश्न ले रहे हैं, लेकिन प्रश्न का विचार करने लायक स्थिति में आप नहीं हैं। मतलब समझिए इस चीज को डीपली। प्रश्न का जन्म तो हो गया, जातक ने प्रश्न कर लिया, आप जातक को उस वक्त ये ना कहें कि आप 2 घंटे बाद आके पूछना, तो वो उसकी जो रियल अर्ज है, यानी जो उसके अंतर से जो प्रश्न का जन्म हो रहा है उस वक्त, जिस वक्त वो पूछना चाह रहा है, और आपके समय के अनुसार वो 2 घंटे बाद जब आके पूछेगा, वो दोनों बातों में अंतर आ जाएगा। तो जब भी कोई जातक आपसे प्रश्न पूछ रहा है तो आप उस प्रश्न को तो ले लेते हैं, लेकिन आप ऐसी अवस्था में नहीं है कि विचार भी उसी वक्त कर सकें। तो इस रूल को बहुत ध्यान से समझिएगा। YouTube पे ये रूल आपको कोई नहीं बताया होगा आज तक, इसको ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए किसी ने सुबह 10 बजे आपसे प्रश्न किया और एक ज्योतिष प्रश्न ज्योतिष के नियम के अनुसार उस प्रश्न का उत्तर अगले 24 घंटों के अंदर तक दे सकता है। ये रूल है प्रश्न ज्योतिष का। तो मान लीजिए एक व्यक्ति ने 10 बजे प्रश्न किया, आपने घड़ी देख ली, टाइम नोट कर लिया, और आप उस प्रश्न कुंडली का हल करने के लिए बैठे शाम को 5 बजे उसी दिन, तो कितने घंटे का अंतर तो यहां हो ही गया आपका, 5-7 घंटे का डिफरेंस हो जा रहा है निर्णय लेने में। तो इस बिंदु को ध्यान से समझिएगा। ग्रह स्थापना आप विचार कर रहे हैं 5 बजे, तो उस 5 बजे के अनुसार कुंडली में ग्रह की स्थापना होगी। यानी कुंडली आपने खोलनी है सुबह 10 बजे की ही, माने प्रश्न कुंडली जो 10 बजे जो समय आपने नोट करके रखा है उसके अनुसार पहले कुंडली खोलिए। अब दूसरी कुंडली खोलिए 5 बजे की, और 5 बजे कौन सा ग्रह कितनी डिग्री पे है और 5 बजे ही कौन सा ग्रह किस भाव में है, उसके अनुसार से कुंडली में ग्रह की स्थापना होगी। अब आप कह सकते हैं कि 5-7 घंटे में क्या परिवर्तन होगा? हो सकता है कोई परिवर्तन ना हो, ग्रहों की डिग्री के जरा से इधर उधर, यानी चंद्रमा की डिग्री थोड़ी ज्यादा हिली हुई मिलेगी आपको और बाकी ग्रहों की डिग्री तो वैसे ही होगी, उसमें तो कोई खास अंतर आने वाला नहीं है। लेकिन जरा सा सोचिए, हो सकता है 10 बजे प्रश्न किया जातक ने और 5 बजे आप जब विचार करने बैठ रहे हैं उस दौरान चंद्रमा ने राशि बदल ली। ये बड़ा नॉर्मल सी बात है कि चंद्रमा राशि बदल सकता है। तो सुबह 10 बजे चंद्रमा मान लीजिए अगर मेष राशि में था और शाम को 5 बजे तक चंद्रमा अगर वृष राशि में आ गया है, तो प्रश्न कुंडली में चंद्रमा को आप वृष राशि में रख के ही जातक के प्रश्न का उत्तर आप देंगे। अच्छा, यहाँ एक बात और भी है कि जरूरी नहीं है कि चंद्रमा ने ही घर बदला हो, अगर <laughs> ऐसा भी हो सकता है कि मंगल ने घर बदल लिया 12 बजे, या हो सकता है शुक्र ने घर बदल लिया, माने कोई भी दूसरा ग्रह भी अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली हो सकता है उस 5-7 घंटे के दौरान राशि परिवर्तन कर रहा हो। कोई ग्रह सुबह 10 बजे 29 डिग्री 55 कला के आसपास का हो तो अगले 2-4 घंटों में उसने राशि बदल ही लेनी है। तो ये कोइंसिडेंट हो सकता है, लेकिन चंद्रमा का कोइंसिडेंट तो हो ही सकता है किसी भी वक्त। ठीक है, तो मैं समझता हूं ये बात आपके सामने क्लियर हो गई होगी कि कैसे प्रश्न जिस समय किया था उस समय की कुंडली खोलनी है और जवाब देते वक्त जिस वक्त हम विचार कर रहे हैं कुंडली में ग्रह स्थापना उस समय के अनुसार होनी है। एक बात लगे हाथ मैं और बोल दूं कि मान लीजिए सुबह 10 बजे मेष लगन की कुंडली खुल रही थी और जब विचार करने के लिए आप बैठ रहे हैं उस वक्त कुंडली खुल रही है, 7 घंटे के अंतर में मान लीजिए सिंह लगन की कुंडली खुल गई या कन्या लगन की कुंडली खुल रही है, तो आपने कन्या लगन की या सिंह लगन की कुंडली के हिसाब से नहीं करना है विचार उसका, आपने मेष लगन की कुंडली के हिसाब से ही कुंडली बनानी है। ग्रह स्थापना अपने 5 बजे के समय के अनुसार करनी है, 5 बजे का लग्न नहीं लेना है आपने। ठीक है, ये बहुत विचारणीय बिंदु है जो मैंने आपके सामने यहां रखा है। भावेश वक्री ग्रह के नक्षत्र में हो, तो सफलता मिलने में संदेह होता है। भावेश से यहाँ मतलब ये है कि जिस भाव से संबंधी प्रश्न होगा उस भाव के लॉर्ड को भावेश कहा जाता है। मान लीजिए किसी ने प्रेम से संबंधी प्रश्न अगर पूछा है तो पंचमेश का लॉर्ड कोई भी हो लगन के अनुसार, मान लीजिए मेष लगन की कुंडली में पंचमेश सूर्य है, लेकिन सूर्य अगर वक्री ग्रह के नक्षत्र में है तो प्रेम में सफलता में संदेह उत्पन्न हो जाता है। दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि प्रश्न कुंडली में एकादश भाव का बहुत ज्यादा महत्व होता है किसी भी बात के हाँ या ना बोलने के पीछे। हालांकि एकादश भाव जन्म कुंडली में भी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि एकादश भाव जो है प्राप्ति का भाव होता है। किसी भी भाव से संबंधी प्राप्ति को कंफर्म जो करता है एकादश भाव करता है। तो प्रश्न कुंडली के वक्त एकादश भाव ये भी सुनिश्चित करता है कि एकादश भाव का लॉर्ड किस स्थिति में है, यानी सफलता एकादश भाव के लॉर्ड ने देनी है, वो किस अवस्था में है। तो एकादश भाव का स्वामी यानी एकादश भाव का लॉर्ड वक्री ग्रह के नक्षत्र में हो तो सफलता मिलने में देर होती है। ये एक रूल है। दूसरा रूल बहुत याद रखने वाला है, ध्यान से समझिए इसको। अगर एकादशेश खुद वक्री है, यानी एकादशेश वक्री होकर वक्री के नक्षत्र में हो तो सफलता नहीं मिलेगी। यानी एकादश भाव का लॉर्ड, मेष लगन को ही आप उदाहरण के तौर पे ले लें कि एकादश भाव का लॉर्ड शनि अगर वक्री खुद है और वक्री ग्रह के ही नक्षत्र में है तो प्रश्न कुंडली में या प्रश्न कुंडली के वक्त जातक के द्वारा पूछे गए प्रश्न के संबंधी मामले में सफलता नहीं मिलेगी। मैं समझता हूं मैं ये समझाने में आपको कामयाब हो पाया हूं जो कहना चाह रहा हूं। एकादश भाव का स्वामी, यहां भी वही समझिए कि अगर शनि है और किसी वक्री ग्रह के नक्षत्र में अगर वो है, भले शनि खुद ही कहीं भी बैठा हो, अगर वक्री ग्रह के नक्षत्र में है तो सफलता में देर होती है। यानी एक रूल यहाँ और ध्यान रख लीजिए कि जिसके ग्रह में, यानी जो ग्रह वक्री है, शनि जिसके ग्रह के नक्षत्र में है, वो जब मार्गी होगा उसके बाद सफलता आपको मिलेगी। ऐसा भी हो सकता है कि एकादशेश खुद वक्री हो और किसी मार्गी ग्रह के नक्षत्र में हो तो भी सफलता मिलने में देर होगी। शनि के मार्गी होने का आपको इंतजार करना होगा। और ये सबसे स्पष्ट रूल है कि अगर एकादशेश खुद वक्री होकर वक्री ग्रह के ही नक्षत्र में अगर चला गया है तो सफलता नहीं मिलेगी। अब एक चीज और ध्यान रखिए यहाँ कि यही रूल कृष्णमूर्ति पद्धति में भी लागू होगा, ये याद रख लीजिए, क्योंकि जब मैं कृष्णमूर्ति पद्धति की होरारी कुंडली के बारे में बताऊंगा तो यही इसी बात को मैं वहां भी शायद दोहराऊंगा। तो एक ही रूल लागू होगा वहां भी। कर्क, वृश्चिक, मीन ये फलदायी, वृष, तुला, धनु, मकर, कुंभ अर्ध फलदायी और मेष, मिथुन, सिंह, कन्या थोड़ा निराशाजनक राशियां होती हैं। यहाँ ग्रह जिस राशि में बैठा होता है प्रश्न विचार के समय, राशि के इस स्वभाव को भी आपने कंसीडर करना है। यहाँ मैं सीधे तौर पे आपको उदाहरण के तौर पे बता देता हूं कि विवाह से संबंधी या संतान होने से संबंधी प्रश्न जब भी होगा, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि में अगर वो ग्रह बैठा होगा भावेश यानी संतान से संबंधित तो पंचमेश, तो फल सफलता मिलने का परसेंटेज जो है बढ़ जाता है। और वृष, तुला, धनु, मकर में अर्धफलदायक, कुंभ में, मेष, मिथुन, सिंह, कन्या में निराशाजनक स्थिति बनती है। हालांकि किसके ग्रह में है, कहां प्लेसमेंट है, ये भी मायने रखता है, लेकिन ये बेसिक है, इसको ध्यान में रखना है आपने। प्रश्न कुंडली का एक सबसे महत्वपूर्ण बिंदु ये भी है कि जब एक जातक की इच्छा शक्ति ज्योतिष से प्रश्न करने को प्रेरित करे तभी उसे ज्योतिष से मिलना चाहिए। मूल मुद्दा जो है, प्रश्न सच्चा होना चाहिए, यानी ज्योतिष को या ज्योतिष शास्त्र को आजमाने के लिए किया गया प्रश्न, प्रश्न ज्योतिष में उसका उत्तर गलत आ जाता है। यही इस शास्त्र का नियम है। हम इस शास्त्र के नियम से बाहर नहीं जा सकते। प्रश्न कुंडली के बारे में एक और बहुत गूढ़ तथ्य ये है कि अगर जातक के पास उसकी जन्म कुंडली नहीं है तो प्रश्न कुंडली को ही जातक की जन्म कुंडली मानकर फलादेश कर देना चाहिए। 90% मामलों में सटीक बैठता है ये नियम। ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है आपके लिए जो प्रश्न ज्योतिष को समझना चाहते हैं। जातक की पूछने की भावना साफ हो, अच्छी हो और ज्योतिष या दैवज्ञ साफ मन से ईश्वर को याद करके, ईश्वर को साक्षी मानकर अगर ईश्वर को याद करके और ईश्वर को साक्षी मानकर अगर प्रश्न कुंडली को ही उसकी जन्म कुंडली मानकर अगर फलादेश करता है तो उसके फलादेश में सटीकता आती है। 90% मामलों में 100% तक आ जाती है। ये मैं खुद कर चुका हूं और ऐसा अक्सर कर देता हूं मैं कि कोई जातक अगर अपनी जन्म कुंडली नहीं बता पाता, जो कहता है कि जन्म कुंडली मेरे पास नहीं है, तो सिर्फ प्रश्न कुंडली को ही ईश्वर को प्रार्थना करके मैं जातक का फलादेश कर देता हूं। और ज्यादातर मामलों में, मैं फिर कह रहा हूं, 90% तक मामलों में फलादेश सही जाता है, क्योंकि पूछने वाले की मंशा और बताने वाले की मंशा दोनों यहां साफ है। इस मामले में डिवाइन पावर हेल्प करती है Astrology को। देखिए, Astrology डिवाइन पावर का ही खेल है, कोई अपने हिसाब से इसको नहीं चला सकता। इत्थशाल, इस शब्द को आपने सुना होगा ज्योतिष में, खास करके प्रश्न कुंडली की चर्चा के दौरान। मैं आपको ये बताता हूं कि एक्चुअली इत्थशाल का मतलब क्या होता है। इत्थशाल को आप इस तरीके से समझिए कि एक ग्रह धीरे चलता है, यानी स्लो मूविंग प्लेनेट है शनि जैसा, और चंद्रमा या शनि से स्लो चलने वाला कोई भी प्लेनेट शनि के पीछे से सामने आ रहा है, तो निश्चित तौर पे चंद्रमा या किसी भी स्लो मूविंग प्लेनेट की डिग्री एक वक्त पे आकर शनि की डिग्री से मैच करेगी एक बिंदु पे। इसी को इत्तिसाल कहते हैं। और जिस जगह पे ये डिग्री मैच करती है उसी वक्त अकॉर्डिंग टू प्रश्न ज्योतिष घटना घटती है। ये इत्तिसाल का नियम है। अब शनि सबसे स्लो प्लेनेट है। आप अगर दूसरा उदाहरण अगर लें कि सूर्य से चंद्रमा का अगर योग बनता है या मंगल से बुध का योग बनता है, यानी मंगल अगर पहले आगे के घर में है यानी अगले घर में है, तो पीछे से अगर बुध, क्योंकि बुध मंगल से तो ज्यादा तेजी से चलता है, तो बुध पीछे से अगर आ रहा है और प्रश्न में बुध ही कारक ग्रह बना हुआ है, मंगल के साथ कोई योग बनने से उसका फल घटित होना है, तो वो बुध मंगल के साथ जब एकदम मंगल की डिग्री को मैच करेगा उस वक्त घटना घटेगी। ये इत्तिसाल का नियम है। प्रश्न ज्योतिष में इत्तिसाल शब्द का मतलब प्रश्न कुंडली का ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण नियम है और इससे संबंधी प्रश्न भी पूछे जाते हैं, मतलब कि प्रश्न कुंडली से हम कितने प्रश्न पूछ सकते हैं। तो मेरा बहुत साफ कहना है कि प्रश्न कुंडली से एक वक्त में एक ही प्रश्न पूछने का नियम है, वो Vedic astrology हो या कृष्णमूर्ति पद्धति हो। तो फिर भी बहुधा ये प्रश्न पूछा जाता है कि क्या हम एक से ज्यादा प्रश्न नहीं पूछ सकते? तो यहाँ मेरा कहना यह है कि देखिए, जरूरत या कहें कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। तो अगर जरूरत बहुत ज्यादा है, इंपॉर्टेंट अगर क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट प्रश्न का उत्तर दूसरे का भी उसी वक्त लेना है, तो Vedic astrology के अनुसार जो नियम है वो नियम मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले तो समझिए कि सिर्फ एक ही प्रश्न पूछने का नियम है, दूसरा प्रश्न नहीं पूछा जा सकता। लेकिन फिर भी बहुत मजबूरी अगर है तो एक से ज्यादा प्रश्न का उत्तर जब भी देना होता है तो इस नियम को याद रखिए। जैसे पहला उत्तर लगन से देना चाहिए, दूसरा उत्तर चंद्र लगन से देना चाहिए, यानी चंद्रमा जिस राशि में बैठी हुई है उसको लगन मानकर उत्तर देना चाहिए। तीसरे प्रश्न का उत्तर सूर्य लगन से देना चाहिए, यानी सूर्य जिस राशि में बैठा हुआ है, सूर्य लगन आप जानते ही हैं, उसको लगन मानकर उत्तर देना चाहिए। यानी जिस भी भाव भावेश से संबंधी प्रश्न है उस भाव को लेकर, यानी सूर्य लगन से उस भाव को आप पिकअप करके, जैसे विवाह संबंधी प्रश्न है तो सूर्य लगन से सप्तम भाव को आप लें। उदाहरण के लिए मैंने बताया। चौथे प्रश्न का उत्तर, यहां इसे ध्यान से समझिएगा, गुरु बुध और शुक्र इन तीनों में जो बली हो उसे लगन मानकर उत्तर देना चाहिए। तो यहाँ आपने बड़े ध्यान से सॉर्ट आउट करना है। सबसे पहले तो ये बात मेन जो है इसको ध्यान रखें, गुरु बुध और शुक्र इन तीनों में जो बली हो, तो पहले तो ये समझ ले कि मान लीजिए अगर शुक्र वक्री है तो आपने शुक्र को निकाल देना है, शुक्र लगन नहीं खोलनी है। शुक्र लगन मतलब शुक्र जिस राशि में बैठा हुआ है उसको लगन मान के। अगर बुध वक्री है तो बुध को भी आपने छोड़ देना है, अगर गुरु वक्री है तो गुरु को छोड़ देना है। इन दो तीनों में जो वक्री है पहले तो उसको छोड़ देना है। इसी तरह दोनों वक्री हैं तो दोनों को छोड़ देना है, सिर्फ शुक्र को पकड़ना है। इत्तेफाक से तीनों ही वक्री हैं तो फिर चौथे प्रश्न का उत्तर आपने नहीं देना है। एकदम साफ साफ मैं कह रहा हूं आपको, चौथे प्रश्न का उत्तर ही नहीं देना है, क्योंकि डिवाइन पावर जो है आपको चौथे प्रश्न का उत्तर देने की इजाजत नहीं दे रही है। ठीक है, अब आप समझे कि इन तीनों में अगर ये तीनों वक्री नहीं है तो इन तीनों में जो बली है उसको लेना है। तो बलि कैसे देखते हैं वो आप Vedic astrology के अनुसार समझ लीजिए कि गुरु अगर उच्च राशि में है तो बली है, गुरु अगर स्वग्रही है तो बली है। इन तीनों में जो स्वग्रही होगा उसे ले लीजिए, इन तीनों में जो उच्च होगा उसे ले लीजिए, ठीक है ना।
अब तीनों में कोई अगर नीच होगा तो उसको तो छोड़ देना है अपन एकदम सीधे तरीके से। तो ये क्राइटेरिया है आपको पकड़ने का कि कौन सा ग्रह बली है। उस बली ग्रह की लगन को खोलकर चौथे प्रश्न का उत्तर देना चाहिए। नियम वही है कि शुक्र लगन या गुरु जिस राशि में बैठा हुआ है उसको लगन मान के जब आप उत्तर देते हैं तो जिस भाव से संबंधित प्रश्न पूछा गया है उस भाव से आप उस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। तो पहला पार्ट मैं यही रोक रहा हूं, दूसरा पार्ट प्रश्न कुंडली का लेकर मैं अगले वीडियो में आपसे मिलता हूं, क्योंकि एक ही वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाए तो वो बोर करने लगता है जातकों को। और सिर्फ बात बोर की नहीं है, मैं एक ही वीडियो भी बना सकता हूं, लेकिन फिर इतना बड़ा वीडियो कन्वर्ट करने में और अपलोड करने में भी बहुत समय चला जाता है। खास करके बोर तो करता ही है, 1 घंटे 2 घंटे का वीडियो साधारणतः कोई नहीं देखता। तो मैं इसे पार्ट में बनाना ही उचित समझता हूं। पार्ट में रहेगा तो उत्सुकता भी बनी रहेगी और सीखने वाले धीरे धीरे सीख सकेंगे। मतलब एक पार्ट दूंगा तो दूसरा पार्ट निश्चित तौर पे 3-4 दिन बाद ही आएगा, then and there शायद ना आए। तो उस गैप में आप उसी वीडियो को दोबारा देखकर समझकर आप उसको स्टडी कर पाएंगे अच्छे से। ठीक है, इजाजत दीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप इस नॉलेज को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, मेरी तरफ से कोई आपत्ति नहीं है। Thank you.